बड़ी जल्दी कर दी भाई टेस्ट टीम अनाउंस कर करके। बड़ी बड़ी मुबारकबाद है जी सिलेक्टर्स को और क्रिकेट बोर्ड को। एक टेस्ट मैच की टीम अनाउंस की गई,
अगले महीने टेस्ट सीरीज खेली जानी है इंग्लैंड के साथ, मुल्तान से ये पहला टेस्ट मैच खेला जाएगा सात तारीख से। और इंग्लैंड की टीम सबको पता है, अनाउंस कर दी है, और उनके पास एक्सपीरियंस की कमी होगी सिर्फ बॉलिंग में, बैटिंग उनकी ठीक होगी।
तीन टेस्ट मैचेस की सीरीज है, एक टेस्ट टेस्ट मैच के लिए टीम अनाउंस की गई।
लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जो टीम अनाउंस की है, अभी ऑलमोस्ट कोई नौ साढ़े नौ बजे टीम अनाउंस की है, तो इतनी जल्दी करने की ज़रूरत क्या थी, थोड़ा और टाइम ले लेते।
अब आप ये देखो कि ये इतने घबराए हुए हैं सिलेक्टर्स जिन्होंने पाकिस्तान में क्रिकेट खेली है, इनको इतना नहीं पता कि यार मुल्तान में और पिंडी में मैचेस हैं, किस किस्म की विकेट होगी वहाँ पे।
जो मैनेजमेंट कमेटी, मतलब जो पार्ट है सिलेक्शन कमेटी के हेड कोच और कप्तान, उन्होंने जो बोला सिलेक्शन कमेटी ने वो किया। बासित अली एक जुमला बोलता है अफसोस के साथ, इतने बड़े नाम, दम नहीं है, दोनों में दम नहीं है, चाहे वो मोहम्मद यूसुफ हो चाहे असद शफीक हो।
कि ये वही होम ग्राउंड्स हैं पाकिस्तान की जहां पर पाकिस्तान को इंडिया ने बहुत धोया था, जहां पर पाकिस्तान ने इंग्लैंड से इससे पहले भी मार खाई है।
तो दोस्तों, मैं हूं रुद्रो और आप सभी का स्वागत है आपके ही अपने channel brothers tube reaction videos के एक नए वीडियो में। दोस्तों, पाकिस्तान के साथ इंग्लैंड के टेस्ट सीरीज शुरू होने जा रहा है और उससे पहले पाकिस्तान ने अपनी टीम जो है, अपनी स्क्वाड जो है वो घोषित की है, वो अनाउंस किया है। तो उसी के बाद आज हम पाकिस्तानी बड़े-बड़े एक्स क्रिकेटर्स की Reaction Videos देखने वाले हैं। दरअसल दोस्तों, पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड ने पाकिस्तान के जितने भी प्लेयर्स हैं उन सभी को लेकर एक कैंप किया है जिसका नाम दिया गया है कनेक्शन कैंप। अब कनेक्शन कैंप का मतलब क्या है आप समझ सकते हो। ऐसा सुनने में आ रहा है कि पाकिस्तान क्रिकेट के अंदर बहुत दिक्कत है, प्लेयरों की एक दूसरे के साथ बनती नहीं है और इसी को सॉर्ट आउट करने के लिए यह कनेक्शन कैंप दिया गया है। और आज हम इसी मुद्दे पर पाकिस्तानी बड़े-बड़े एक्स क्रिकेटर्स जैसे कि कमरान अकमल, Tanveer Ahmed और बासित अली जैसे क्रिकेटरों की रिएक्शन देखने वाले हैं। आशा करते हैं वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसी प्रकार के और भी Reaction Videos देखने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए।
बड़ी जल्दी कर दी भाई टेस्ट टीम अनाउंस कर करके। बड़ी बड़ी मुबारकबाद है जी सिलेक्टर्स को और क्रिकेट बोर्ड को। एक टेस्ट मैच की टीम अनाउंस की गई, तीन टेस्ट मैचेस की सीरीज है, एक टेस्ट टेस्ट मैच के लिए टीम अनाउंस की गई। अब आप ये देखो कि ये इतने घबराए हुए हैं सिलेक्टर्स जिन्होंने पाकिस्तान में क्रिकेट खेली है, इनको इतना नहीं पता कि यार मुल्तान में और पिंडी में मैचेस हैं, किस किस्म की विकेट होगी वहाँ पे, कितने स्पिनर्स डालने हैं, कितने बैट्समैन डालने हैं, कितने फास्ट बॉलर डालने हैं, क्या करना है। मतलब अपनी कंडीशन में इनको नहीं समझ आ रही कि हम तीनों टेस्ट मैचेस के लिए एक ही टीम अनाउंस कर दें। दूसरी कंट्रीज में पांच टेस्ट मैच होते हैं या तीन टेस्ट मैच होते हैं, वो पूरी टीम स्क्वाड अपना अनाउंस कर देते हैं कि भाई ये पूरी सीरीज के लिए ये प्लेयर्स हैं, और हम हमारी टांगे कांप रही हैं अपनी सीरीज के अंदर, क्योंकि यहाँ भी सियासत पर्चियाँ चल चलेंगी ना आगे भी जो टेस्ट मैचेस आएंगे उसमें भी। उसके बाद बात ये करते हैं कि ये जितने भी प्लेयर टेस्ट टीम में अनाउंस किए गए हैं, इनको ये जो फ्रॉडियो टूर्नामेंट हो रहा है वाइट बॉल से डोमेस्टिक का, उनको रोक दिया गया है। बोले जी आपका जो टेस्ट मैच में नाम, जिन जिन प्लेयर्स का नाम आया है वो ये नहीं खेलेंगे। अच्छा, उसके बाद तीस तीस तारीख से तीस तारीख से ये सब मुल्तान में इकट्ठे होंगे, क्योंकि पहला टेस्ट मैच मुल्तान में। फर्स्ट अक्टूबर से इनका ट्रेनिंग सेशन स्टार्ट होगा और सात तारीख से टेस्ट मैच स्टार्ट है अगेंस्ट इंग्लैंड। अब आप मुझे ये बताओ कि तीस तारीख को वहाँ इकट्ठे होंगे सब मुल्तान में इस महीने की थर्टी को, पहली से इनका ट्रेनिंग कैंप शुरू होगा। अब मुझे बात बताओ, क्या ये जो छः दिन के अंदर क्या ये प्रैक्टिस मैच भी खेलेंगे? अगर ये दो दिन का या तीन दिन का जो भी अगर प्रैक्टिस मैच खेलते हैं तो वैसे इनका बेड़ा गर्क हुआ हुआ है और बेड़ा गर्क हो जाएगा।
पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जो टीम अनाउंस की है, अभी ऑलमोस्ट कोई नौ साढ़े नौ बजे टीम अनाउंस की है, तो इतनी जल्दी करने की ज़रूरत क्या थी? थोड़ा और टाइम ले लेते और थोड़ा सा लेट कर लेते, जो क्रिकेट को समझने वाले वो सो जाते, कोई बात ना करते टीम के मुतल्लिक। फिर जो कल मीटिंग हुई है उसका नाम दिया गया था कनेक्शन कैंप।
आपको याद है कनेक्शन कैंप, कनेक्शन कैंप का क्या कहा था मैंने आपको? ये ये है क्या कनेक्शन कैंप? धागे मिले हुए हैं सबसे, ऐसे ऐसे करके, ऐसे ऐसे ऐसे, ये है कनेक्शन कैंप। मतलब कनेक्शन कैंप बोल रहे हैं यार, क्यों अवाम को गुमराह कर रहे हो? वैसे ही हमारी अवाम का बुरा हाल हो चुका है, पिस रहे हैं, तकलीफ में है। मैं जाता हूं ना जब बाहर, मैं लोगों के चेहरे देखता हूं, मुरझाए हुए चेहरे, तकलीफ में। क्यों? बुरा हाल है, महंगाई इतनी है, क्या करे बंदा? चोरी करेगा ना फिर तो, डाके डालेगा। सीधी सी बात बोल रहा हूं, जब बच्चों के लिए दूध खरीदने के लिए पैसे नहीं होंगे तो बंदा क्या करेगा, मुझे बताओ, अपनी ईमानदारी से बताना प्लीज। यही करेगा ना।
कि ये वही होम ग्राउंड्स हैं पाकिस्तान की जहां पर पाकिस्तान को इंडिया ने बहुत धोया था, जहां पर पाकिस्तान ने इंग्लैंड से इससे पहले भी मार खाई है। तो इसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले स्क्वाड पर नज़र डालते हैं।
Shan Masood captain, Saud Shakeel vice captain, Aamir Jamal, Abdullah Shafique, Abrar Ahmed, Babar Azam, Mir Hamza, Mohammad Huraira, Mohammad Rizwan, Naseem Shah, Noman Ali, Saim Ayub, Salman Ali Agha, Sarfaraz Ahmed और शाहीन शाह आफरीदी। तो अब बात करते हैं शान मसूद पर, जो कि हमारे कैप्टन हैं, इनको रिप्लेस नहीं किया जा सकता क्योंकि कप्तान हैं, लेकिन रेस्ट कर सकते थे। शान मसूद क्योंकि प्लेइंग इलेवन अभी अनाउंस नहीं हुई है, लेकिन शान मसूद कोई बहुत बेहतर कुछ करते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। ना इनकी टेस्ट में परफॉर्मेंस थी लास्ट और ना ही इनकी आगे चैंपियंस कप के अंदर कोई खास परफॉर्मेंस है। सऊद शकील वाइस कैप्टन हैं, इस वक्त कप्तान भी हैं चैंपियंस कप की एक टीम के, और बेहतर हैं, काफ़ी हद तक बेहतर हैं अगर हम देखते हैं तो। सऊद शकील कैप्टनसी के एतबार से भी बेहतर हैं जो उन्होंने अपनी इस वक्त चैंपियंस कप के अंदर की है, और परफॉर्मेंस के एतबार से भी बेहतर हैं। आमिर जमाल जिनको पहले भी शामिल किया गया था मगर इंजरी का कहकर बाहर कर दिया गया, और आमिर जमाल जिनकी कोई ख़ास परफॉर्मेंस नज़र नहीं आ रही है वो भी इस स्क्वाड का हिस्सा हैं। अब्दुल्ला शफीक की अगर बात करूं तो अब्दुल्ला शफीक जनाब जो कि मुसलसल बुरी तरह से आ, इनको मतलब कि ना आउट करके लोगों को अच्छा लगता है, एनर्जी मिलती है, धूप मिलती है, छाँव मिलती है, इस तरह से आउट हो रहे हैं। अब्दुल्ला शफीक ज़ीरो पर आउट, छः रन बनाकर आउट, दो रन बनाकर आउट, एक रन बनाकर आउट, मतलब इस तरह से आउट हो रहे हैं जैसे कि ना दस भी नहीं क्रॉस नहीं करना, बस दस से पहले पहले आउट हो जाओ, बेहतरीन है। उसके बाद बाबर आजम की बात करें तो बमुश्किल एक सेंचुरी बाबर आजम ने बनाई है, दुआओं के बाद, कुदरत के निज़ाम के बाद, मतलब पता नहीं कितनी ही दुआओं के बाद बाबर आजम की एक सेंचुरी पूरी हुई है। बाबर आजम ने तो शामिल होना ही था, ऑब्वियस सी बात है। मीर हमज़ा की बात करें, मीर हमज़ा ठीक है, एक अच्छा टैलेंट है, एक नया टैलेंट है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं मोहम्मद हुरैरा की, तो हुरैरा अगर मैं बात करूं कि इन्होंने फ़र्स्ट क्लास में ऑस्ट्रेलिया की पिचेस के अंदर अगर कोई बाउंसर बाउंसर लग गया मोहम्मद रिजवान को तो फिर सरफराज अहमद आ जाएंगे। शाहीन शाह आफरीदी भी शामिल हैं और शाहीन शाह आफरीदी ने डेफिनेटली शामिल होना ही था।